अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं गर्मी आ चुकी है। गर्मी में जो आप लोग होते हैं ज़्यादातर आप पंखे या एयर कूलर का इस्तेमाल करते हैं। एयर कूलर पर हम रिसेंटली वीडियो बनाई है और पंखों पर भी हमने डिफरेंट किस्म के वीडियो बनाई है। लेकिन दोस्तों जो इस वीडियो में हम आपको बनाना सिखाएंगे वो है Ceiling fan. अच्छा दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती है तो बिजली की लोड शेडिंग भी स्टार्ट हो जाती है। ऊपर से गर्मियाँ और बिजली की लोड शेडिंग तो बहुत मुसीबत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस तरह दोस्तों इन मुसीबत से बचने के लिए मैंने ये फ़ैन बनाया है। आप इसको किसी भी अपनी बारह वोल्ट बैटरी से और सोलर पर आसानी से चला सकते हैं। चलिए दोस्तों आपको ये फ़ैन बनाना सिखाते हैं।
अच्छा दोस्तों, मैंने चार इंची पीवीसी पाइप ले लिया है, ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। और सबसे पहले हम इसके ब्लेड्स बनाएंगे। ब्लेड्स की मैं साइज़ सोलह इंच रख रहा हूँ, आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आप जो जितना चाहिए फ़ैन उसके हिसाब से। और अब मैं पीवीसी पाइप को कट कर देता हूँ जल्दी में। अच्छा दोस्तों, मैंने पीवीसी पाइप को कट कर दिया है तकरीबन सोलह इंच के हिसाब से। अभी हम इसको मिडल से फिर कट करेंगे। देखिए मैं इसकी अभी शीट्स बनाएंगे, शीट्स बनाकर फिर हम इसकी ब्लेड्स बनाएंगे। और मैं इसको सामने से एक लकीर लगा के फिर इसको कट कर देता हूँ। अच्छा दोस्तों, मैंने पाइप कट कर लिया है। अभी मैं इसकी शीट्स बनाऊंगा। शीट्स बनाने के लिए अभी आप इसको डायरेक्ट चूल्हे पर भी बना सकते हैं गैस का यूज़ करके। और मेरे पास हीट गन मौजूद थी, मैं उसी की मदद से आप भी इसकी शीट बनाऊंगा। अगर आपके पास हीट गन नहीं है तो आप चूल्हे पर भी बना सकते हैं, उससे भी बेहतर बच जाती है। देखिए तकरीबन मैंने इसकी शीट्स बना ली है। शीट्स बनाने के लिए पहले आप उसको गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद आप इसको लकड़ी का पीसेस को लेके इसके ऊपर दबाएंगे तो ये बिल्कुल इस तरह बेहतरीन शीट्स बन जाएगी। अभी मैं तकरीबन साढ़े चार इंच के हिसाब से मैं इसके तीन पंखुड़ियों के साइज़ ले लूँगा। आप इसको ब्लेड्स भी बोल सकते हैं। साढ़े चार इंच के हिसाब से मैंने इसके तीन साइज़ ले लिए। और जो इसकी हमने लंबाई मैंने पहले भी आपको बता दी सोलह इंच रखी और विड्थ जो है हमने इसकी साढ़े चार इंच रखी है। और अपने आप से हिसाब से आप भी रख सकते हैं कोई भी। देखिए दोस्तों, मैंने तीनों साइड से इसको मार्क कर लिया। अभी तीनों को मैं कट कर दूँगा। बस कट की मदद से ये आसानी से कट हो जाएगी, कोई इसमें इतना बड़ा इशू नहीं है। आप इसको तीन चार मरतबा इसको कट से काट के फिर ऐसे जो प्रेस करेंगे ये आसानी से टूट जाएगा। आप अच्छे वाला पाइप यूज़ करेंगे, मैंने भी अच्छे वाला यूज़ किया है। और तकरीबन मैंने एक इंच इस साइड से छोड़ के एक इंच इस साइड के छोड़ के फिर भी मैं इसमें इस तरह का मार्क कर लेंगे, क्योंकि इसको हम ब्लेड्स की शेप देंगे। जो हमारे पंखे होते हैं उनके जो ब्लेड्स होते हैं वो भी इस तरह होते हैं, क्योंकि ऊपर से थोड़े बड़े होते हैं और नीचे थोड़ा उनकी साइज़ कम होती है। मैंने ऊपर नीचे से एक इंच के हिसाब से इसको कट कर लिया। जिस तरह देखें कुछ अभी हमारी ये देखें जो ब्लेड्स है ना, वो जो हमारे Ceiling fan होते हैं उसकी तरह लग रहे हैं। और मैं दो इंच फिर से नीचे से मार्क कर लूँगा, क्योंकि अभी इसको हम इसको कनेक्ट करेंगे, इसलिए हम इसको एक इंच दो इंच नीचे करके फिर उनके एक इंच आगे से छोड़ के कुछ इस तरह मार्क करेंगे। आप देख सकते हैं मैं इस तरह मार्क कर रहा हूँ, आप भी इस तरह मार्क कर सकते हैं। फिर जो इनको साइड बाहर वाला हिस्सा है जो एक एक इंच हमने मार्क किया था उसको कट कर देंगे। देखिए दोस्तों, हमारे ये ब्लेड्स बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और हमारे जो रेल फैंस होते हैं जो मार्केट में मिलते हैं उन्हीं की तरह हमारे ब्लेड लग रहे हैं, क्योंकि उनके ब्लेड थोड़ा बेंड होते हैं क्योंकि वो हवा को नीचे फेंकते हैं, इसलिए हम इसको भी बेंड करेंगे। और इसको बेंड करने के लिए जो पहला हिस्सा होता है इसको जो हमने एक इंच के हिसाब से काटा था उतने के हिसाब से हम इसको बेंड कर देंगे।
क्योंकि ये जो बैंड होंगे जो हवा को नीचे फेंकेंगे इस तरह जो हमारे मार्केट में मिलते हैं उनके भी फ़ैन होते हैं ना, उनके भी ब्लेड्स होते हैं वो भी बैंड होते हैं, इसलिए मैं इनको बैंड कर लूँ कर लूँगा। मैं इसको हीट दे के फिर रुमाल की मदद से इसको नीचे करता जाऊँगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। आप इस तरह बैंड कर सकते हैं, बहुत आसानी से बैंड हो जाएगा। देखो दोस्तों मैंने तीनों ही ब्लेड्स बैंड कर दिए हैं। अच्छा दोस्तों मैंने अब तख्ती ले ली है। तख्ती आप ले सकते हैं, अगर आपके पास कोई दूसरा वुड का पीस है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तख्ती मैंने इसलिए ली है क्योंकि और ये सस्ती भी मिलती है, ये मजबूत भी होती है और ये हल्की भी होती है। तकरीबन इसकी हाफ सेंटीमीटर के हिसाब से इसकी थिकनेस है। अच्छा दोस्तों मैंने छः इंच का एक सर्कल बना लिया है और तीन इंच मैंने प्रकार को खोला है और छः इंच का हमारा ये सर्कल तैयार हो चुका है। और इसमें मैं दो पीसेस यूज़ करूँगा क्योंकि इसकी ये एक मेन वजह ये है कि मेरे स्क्रू जो हैं वो एक इंच के हिसाब से मैं इसमें यूज़ करूँगा, तो ये हाफ हाफ इंच के जो पीसेस हैं, इसलिए जो हम इनको दोनों को कनेक्ट कर कर देंगे तो ये एक इंच का तैयार हो जाएंगे, ये बन जाएंगे, इसलिए हमारे इसमें स्क्रू लग जाएंगे। और इसमें मैंने एक बिल्कुल मिडल में एक होल कर दिया है। और जो ये हमने ये पीसेस लिए हैं, ये जो सर्कल लिया है ये 360 डिग्री का, इसलिए मैंने इसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर दूंगा, जो एक एक सौ बीस डिग्री के बन जाएंगे तीन हिस्सों में, इसमें मैंने बराबर डिवाइड कर दिया। अभी आगे ब्लेड लगाने की, ब्लेड को हम बिल्कुल इनका जो फेस है ना वो नीचे रखेंगे क्योंकि इसकी मेन वजह है कि ये भी है क्योंकि ये रखने भी पड़ेंगे, क्योंकि ये जो हवा को है ना ये नीचे ही फेंकेंगे, इसके लिए हम इसका फेस बिल्कुल आप ध्यान के साथ सुनें, ये इसका फेस बिल्कुल नीचे रखें। ये गलती नहीं करना कि आप इसमें ऊपर रखने, ऊपर नहीं रखना, इसका फेस जो है नीचे रखना है। और इसमें मैंने स्क्रू यूज़ किए हैं ब्लैक वाले और ये चार मुँह वाले मैंने इसमें स्क्रू यूज़ किए हैं। तकरीबन इसमें मेरे नाइन स्क्रू लग लग गए हैं। अच्छा दोस्तों मैंने अभी एक शाफ्ट कनेक्टर ले लिया है और मैंने ये बारह वोल्ट डीसी फ़ैन ले ली है। आमतौर पर एयर कूलर में यूज़ होता है, मैंने वहीं से ले लिया है। और ये अभी देखें इसमें क्योंकि ये बारह वोल्ट ही फ़ैन है और इसमें ये शाफ्ट अच्छी तरह लग जाती है। और हम इसमें अभी जो हमने ये ब्लेड्स बनाए हैं, जो इस पंखा बनाए Ceiling fan, अभी इसमें शाफ्ट भी फिक्स हो जाएगी, इतने के हिसाब से मैंने होल्ड किया था। अभी देखिए जो उसका बड़ा जो साइज़ था, जो बड़ी थिकनेस वाला था, वो मैं नीचे की साइड लगाऊंगा और ऊपर की साइड जो थोड़ा सा मोटा, थोड़ा सा उससे कम था उसके हिसाब से। देखिए जो अभी वेट आएगा वो नीचे की तरफ आएगा क्योंकि उसमें साइज़ भी बड़ा है। और मैंने सुपर ग्लू लगा के इसको थोड़ा मिट्टी शिट्टी लगा के इसको बिल्कुल ही फिक्स कर दिया है। दूसरा मैंने देखिए दोस्तों इसको अभी कवर बनाने के लिए, ढक्कन बनाने के लिए अभी जो फ़ैन का ऊपर वाला हिस्सा इस तरह के मैंने शीट बना ली है। शीट आसानी से ये बन जाएगी इस तरह। आप उस पहले इसके ऊपर रख दें कोई शीट जो आप पीवीसी पाइप की यूज़ कर रहे हैं वही इसके ऊपर रख दें, फिर आप उसको हीट देते जाएंगे, ये बिल्कुल ही खुद नीचे हो जाएगा, होता जाएगा, इस तरह ये तैयार हो जाएगा। और कुछ मैंने लेग्स ले लिए क्योंकि अभी मैं इसमें जो हमारा मोटर है उसमें फ़िट करना है, उसको ऊपर लटकाना है, इसकी वजह से मैंने कुछ इसके पीवीसी पाइप्स के कुछ इसमें थे पीसेस ले लिए और अभी उसके कुछ इस तरह इनका शेप्स बना लिए। अब इसमें नट बोल्ट यूज़ करके मैं इसको बिल्कुल ही टाइटली जो हमारे इसमें जो मोटर सॉरी मोटर है ना, उसमें फिट कर देंगे, क्योंकि ये जो एयर कूलर वाला मोटर होता है इसमें तीन ये दिए होते हैं जो आप इसमें आसानी से अपना फिट कर सकते हैं पाइप्स। अभी मैंने देखे तीनों फिट कर दिए हैं। अभी जो ऊपर के तीनों पॉइंट को पाइप्स को कनेक्ट करने के लिए मैंने एक स्क्रू ले लिया है। अभी देखो मैंने तीनों पाइप को कनेक्ट कर दिया, पहले एक स्क्रू लगा के तीनों पाइप को कनेक्ट कर दिया है। अच्छा दोस्तों, हमने मोटर को तैयार कर लिया, पाइप शेप लगा के इसको बिल्कुल तैयार कर दिया। अभी हम इसको कनेक्ट करेंगे। अच्छा दोस्तों, इसकी जो शाफ्ट है ये शाफ्ट कनेक्टर में आसानी से चली जाती है और इसके सामने से एक नट दिया हो जाता है, एक नट दिया गया है। अभी इसको मैं टाइट करके इसमें लगा दूंगा। अभी ये हमारा निकलने का कोई नाम भी नहीं लेगा। और जो इसका हेड था इसको मैंने कलर कर दिया, इसका येलो कलर कर दिया, कितना खूबसूरत लग रहा है। देखिए मैंने उसको जो लकड़ी के पीसेस थे उनको भी मैंने कलर कर लिया, जैसे ये खूबसूरत लगे। अब इसमें सुपर ग्लू लगा के इसको फिट कर दूंगा। बिल्कुल ही हमारा Ceiling Fan तैयार हो चुका है। अब चलिए इसको मैं फिट कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, मैंने एक आर्जी तौर पर इसको फिट करके आपको चला के दिखा रहा हूँ। देखिए बेहतरीन चल रहा है, इसकी स्पीड भी आप चेक कर सकते हैं, ज़बरदस्त इसकी स्पीड है। थोड़ा वाइब्रेशन कर रहा है, वाइब्रेशन करने की मेन वजह है क्योंकि हमने जिसमें होल किया, जिसमें से कनेक्ट किया है, उसमें थोड़ा बड़ा होल कर दिया है। इसके लिए होल छोटा करने के लिए फिर भी मैंने थोड़ा सा जुगाड़ लगा के उसको बंद कर दिया है। आप इसमें होल छोटा रखेंगे ना, फिर ये वाइब्रेशन नहीं करेगा। देखिए मैंने किस तरह इसको कनेक्ट किया, आप बिल्कुल देख सकते हैं। आप इसको ट्राई कर सकते हैं, बना सकते हैं अपने अपने स्टूडियो में, जो आप जिधर भी आपको इसको यूज़ करना है आप भी इसको बना सकते हैं, बहुत आसानी से बन जाता है।
I hope दोस्तों आपको ये Ceiling Fan की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।